नमस्कार गाइस, bullish bull master में आपका स्वागत है। दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसके लिए मैंने आपके लिए वीडियो बनाया है और इसी के साथ साथ कुछ स्टॉक्स जो मैंने आप लोगों के लिए निकाले हैं उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे। मजा आने वाला है। एग्जिट पोल का रिजल्ट आ गया है, किसकी सरकार बनने की ज्यादा उम्मीद है, बीजेपी या कांग्रेस? जम्मू कश्मीर एंड हरियाणा की विधानसभा चुनाव का एग्जिट पोल डाटा आ गया है और मंगलवार को फाइनल रिजल्ट भी आ जाएगा। जैसे कि अभी पिछला जो इलेक्शन हुआ था उसके अंदर भी मंगलवार को रिजल्ट आया था और आपने देखा ही था कि मार्केट में क्या मूवमेंट था क्या नहीं था। अभी कुछ दिनों से आपको इंडिया विक्स अप जाते हुए नजर आ रहा है, उसका कारण यही है। ओके गाइस, तो चलते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे इलेक्शन रिजल्ट की। दूसरा जो बात करेंगे यूएस का जो डाटा आया था, एम्प्लॉय डाटा, वो बुलिश आया था, उसके कारण आपने फ्राइडे को तेजी देखी, मार्केट में अपसाइड गया था। तो अब पहले हम देखते हैं गाइस मार्केट का जो इलेक्शन का जो व्यू होता है वो क्या होता है। देखो, हरियाणा विधानसभा 90 सीट में से बीजेपी की ओनली 24 सीट आ रही है। कांग्रेस की जो एज पर एग्जिट पोल 58 सीट्स दिखा रहे हैं न्यूज़ 18 के अंदर, अलग अलग न्यूज़ में कोई इक्यावन दिखा रहे हैं, कोई सत्तावन दिखा, सबके अलग अलग है, ठीक है ना। और बाकी ये जो अदर्स हैं वो है, लेकिन यहाँ पे हरियाणा में ये फाइनल बता रहे हैं एज पर एग्जिट पोल कि भैया 58 सीट्स आ रही है, मतलब कि यहाँ पे बीजेपी की सरकार नहीं है, यहाँ पे कांग्रेस की सरकार आने की ज़्यादा चांसेस हैं एज पर एग्जिट पोल। आप भी कमेंट करके बताना किसकी सरकार आनी चाहिए किसकी नहीं आनी चाहिए। सो जम्मू कश्मीर के अंदर गाइस, जम्मू कश्मीर के अंदर मैंने आपको भेज दिया था, ये बीजेपी की सीटें आ रही है ओनली 26 और कांग्रेस की सीटें आ रही है 40। अब इसमें पीडीपी और अदर्स इसके साथ हो जाते हैं तो यहाँ पे चांसेस हैं बीजेपी के, अदरवाइज यहाँ पे भी कांग्रेस के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, मैक्सिमम चांसेस कांग्रेस के लग रहे हैं दोनों स्टेट के अंदर। आप भी कमेंट करके बताना। तो यहाँ पे जो एक बुलिश डाटा की जो बात होती है कि बीजेपी आती है, एक कंटिन्यू जो सरकार होती है वो अगर चलती है तो यहाँ पे क्या है ना, मार्केट को बुलिश रहने के चांसेस ज़्यादा है, ठीक है ना। जैसे कि अभी लोकसभा जो इलेक्शन का एग्जिट पोल आया था तो मंडे को मार्केट गैप अप, बड़ा गैप अप हुआ था, बहुत बड़ा गैप अप हुआ था, क्योंकि बीजेपी की सीटें कोई बोल रहे हैं 415 आएगी, कोई कुछ बोल रहे, कोई कुछ बोल रहे, तो इसी को देखते हुए मार्केट एक बड़ा गैप अप होता है। लेकिन यहाँ पे कांग्रेस की ज़्यादा उम्मीदें हैं, कांग्रेस की ज़्यादा उम्मीदें हैं। तो गाइस सिनेरियो ये समझना, मैं चलता हूँ चार्ट के ऊपर, यहाँ पे हर एक चीज़ की अपडेट मिल जाती है, जैसे न्यूज़ हो गया, ये डाटा हो गया, यूट्यूब पे देखो वीडियोस मैंने आपको दो बज के अट्ठावन मिनट पे ही डाल दिया था गाइस, है ना, दो बज के अट्ठावन मिनट पे भी डाल दिया था मैंने एडवांस वीडियो। हर एक चीज़ का यहाँ पे अपडेट्स मिलती रहती है आपको, मार्केट गैप अप होगा, गैप डाउन, हर एक चीज़ यहाँ पे ना। तो डाटा का तो मैंने पहले ही बेरिश बताया था कि डाटा तो बेरिश है, डाटा बेरिश है, यूएस का डाटा आने वाला है, सारा सब कुछ एडवांस वीडियो मैंने आपको बता रखा था, न्यूज़ क्या क्या न्यूज़ आने वाली, हर एक चीज़ यहाँ पे मिलती रहती है। तो बात यह है गाइस कि जब अपना लोकसभा इलेक्शन का रिजल्ट आया था जो एग्जिट पोल का, तो मार्केट एक बड़ा सा गैप अप ओपन हुआ था, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे देखो, पहले मेजर इंपैक्ट तो कुछ पड़ना नहीं है, क्योंकि दो स्टेट का इलेक्शन है, एक तो होता है भैया पूरे इंडिया का, एक होता है कि हरियाणा और जम्मू कश्मीर, तो ज़्यादा इंपैक्ट नहीं होगा। इंपैक्ट होगा तो मार्केट यहाँ पे यूएस डाटा, अगर यूएस डाटा को मद्देनजर करते हुए अगर मार्केट ओपन हो गया तो मार्केट आपका गैप अप के लिए ओपन होगा, गैप अप ओपन होगा, फिर धड़ाम से गिर जाएगा। यही एक यूएस डाटा का ही मार्केट में बुलिश मूवमेंट है, आपको दिखा देता हूँ, यूएस डाटा का आपको दिखा देता हूँ गाइस। ओके, यहाँ पे इसके अंदर देखो एड आ जाती है, कैंसिल। ओके, एंड यहाँ पे आप देखोगे डाउ जोन्स जो क्लोजिंग दी है वो 341 प्लस में क्लोजिंग दी है, क्योंकि एम्प्लॉय डाटा बुलिश आने के कारण ये हुआ था, मैंने पहले ही बताया था आपको। S and P 500, Nasdaq 219 plus, बाकी यूरोपियन मार्केट भी कहीं ना कहीं हल्का सा बुलिश क्लोज हुआ था, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। बात करते हैं गिफ्ट nifty की, वो भी 25,240 पे, पच्चीस दो सौ, पच्चीस दो सौ चालीस पे, ठीक है ना, 5 अक्टूबर, ठीक है, 56 पॉइंट प्लस के अंदर, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अब कल मार्केट कहाँ ओपन हो सकता है, क्या सिनेरियो हो सकता है, साथ में डीआई डाटा एफआई डाटा भी बता देता हूं आप लोगों को, ध्यान में रखिएगा। डीआई और एफआई डाटा, डीआई की यहाँ पे अगेन तेजी है बाइंग में, एफआई की अगेन सेलिंग है 9,800 करोड़ की, मतलब प्लस माइनस करता हूँ तो एक करोड़, एक हज़ार करोड़ के आसपास एक नेगेटिविटी, मतलब सेलिंग दिखाई दे रही है थोड़ी ज़्यादा, सेलर्स थोड़े ज़्यादा भारी है एफआईआई के अंदर। तो टेलीग्राम अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वही हमारा टेलीग्राम ओरिजिनल है, उसके अलावा कोई भी हमारा ओरिजिनल चैनल नहीं है, याद रखिएगा। ओके, नंबर 2, वीडियो को लाइक कर देना, 500 लाइक की उम्मीद है आप हर वीडियो में कर देते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर देना, 500 सब्सक्राइबर हो जाएंगे। सबके कमेंट पढ़ता हूँ, जिसके जेन्युइन एक रियल होता है, एक होता है रियल, एक होता है नाइस के साथ आप कुछ अच्छे कमेंट भेजते हो एज पर लर्निंग कि सर मार्केट में इस तरह से ये मूवमेंट हुआ है, ये हुआ है। अगर लर्निंग के वीडियो जिस जिसके मुझे अच्छे लगेंगे उनको मैं 50,000 सब्सक्राइबर होते ही मैं गिव अवे देने वाला हूँ, उनका ही नाम रहेगा, याद रखिएगा। ओके, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो अब यहाँ पे बात करते हैं इलेक्शन की, अगेन वापस मैं टॉपिक पे आता हूँ। तो एज पर जो बीजेपी की सीटें ज़्यादा आ रही थी एग्जिट पोल के अंदर तो मार्केट गैप अप हुआ, यहाँ पे कांग्रेस की ज़्यादा आ रही है तो ऑफकोर्स गाइस गैप अप हो भी गया अगर यूएस डाटा को देखते हुए तो मार्केट डाउन आ सकता है, तो मार्केट डाउन आ सकता है। जो हमारा एक सिनेरियो था, जो अपना एक सिनेरियो था गाइस, जो अपना एक सिनेरियो था कि भाई मार्केट अगर यहाँ पे ओपन हो जाता ना तो गाइस हमारे लिए बहुत अच्छी बात है, हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। मान लो आ, वैसे तो देखो एग्जिट पोल है, एग्जिट पोल की वजह से मार्केट इस तरह से धड़ाम से गिर भी सकता है, नहीं गिरा तो मार्केट इस तरह से जाके ट्रेंड को टच करके इस तरह से वापस गिरने की उम्मीद करेगा, इस तरह से गिरने की उम्मीद करेगा। जो नेगेटिव न्यूज़ है, वॉर का इफेक्ट चल रहा है, वॉर की वजह से मार्केट कई दिनों से डाउनफॉल चल रहा है, number one. Number two, number two जो गाइस अपना मार्केट है पावरफुल, एक जो रिवर्सल आया, एक तो रिवर्सल आया, परफेक्टली रिवर्सल आया एज पर प्राइस एक्शन को फॉलो करते हुए। नंबर थ्री, इलेक्शन का जो डाटा है, इलेक्शन का डाटा है वो एक कहीं ना कहीं कांग्रेस सरकार चेंज हो रही है, मतलब एक जो कांग्रेस का जो है तो उसके अंदर मार्केट में गिरने की उम्मीद ज़्यादा है। तो यहाँ पे गैप डाउन के चांसेस ज़्यादा है। हो सकता है मार्केट साइडवेज ओपन होने के बाद मार्केट आपको स्टार्टिंग के आधा घंटा कुछ ट्रैप करके मार्केट फिर गिर जाए, कुछ भी कर सकता है। तो कल का जो नौ बजे का लाइव है, नौ बजे का लाइव है, वो कोई भी मिस मत करना, क्योंकि मैं रोज़ आपके साथ नौ बजे लाइव रहता हूँ, वो लाइव मिस मत करना। और अगर लाइव नहीं देख सकते हो तो कल आठ बजे सुबह वीडियो आती है मेरी एवरी आठ एवरी मॉर्निंग जो मार्केट वर्किंग आवर्स होते हैं उससे पहले एक घंटे पहले वीडियो आती है कि क्या सिनेरियो कर सकते हो। कुछ लोग हैं जो ऑफिस निकल जाते हैं, वो लाइव नहीं देख सकते, तो उनके लिए मैं वीडियोस बना देता हूँ इस पर, क्योंकि मॉर्निंग आउटलुक होता है, गुड मूड होता है सबका, तो उसके अकॉर्डिंग, ठीक है ना। तो मार्केट प्राइस एक्शन को फॉलो करता है, ट्रेंड लाइन को परफेक्टली फॉलो करके इस तरह से चलता है, तो ये अपने लिए बहुत बढ़िया रहेगा, ठीक है ना। डायरेक्ट गैप डाउन हो गया तो यार मज़ा नहीं आएगा, ठीक है ना। सब कुछ नेगेटिव है यहाँ पे, यूएस एक एम्प्लॉय डाटा को छोड़ के, ठीक है ना। तो मार्केट गैप डाउन भी हो सकता है और यूएस एम्प्लॉय डाटा को फॉलो करेगा तो मार्केट गैप अप भी हो सकता है। तो भाई दोनों तरफा है। और पहले ही मैं बोल के गया, कुछ भी करो विदाउट हेजिंग प्लान मत करना। अभी तो मंगलवार को रिजल्ट भी आएगा फाइनल, तो और मज़ा आएगा, और मज़ा आएगा। तो नेक्स्ट वीक आपका एक, एक मज़ेदार वीक होने वाला है एज पर, क्योंकि वो इलेक्शन वीक है, ठीक है ना गाइस। तो मज़ा आने वाला है। तो कौन-कौन चाहता है कि मार्केट गैप डाउन हो जाए, कौन-कौन चाहता है मार्केट गैप अप हो जाए, मुझे कमेंट करके बताना। तो ये रहे nifty के लेवल्स गाइस, मैं ऑलरेडी इसके बारे में दो वीडियोस बना चुका हूँ, ओके। और बात करते हैं ये यही नेक्स्ट ये रहे banknifty के levels. Bank Nifty perfectly trend line को फॉलो कर रहा है, ठीक है ना। और ये रहे अपने nifty के, सॉरी finnifty के levels, this is mid cap Nifty levels. And ये रहेगा इस सेंसेक्स के सेम, सेंसेक्स और nifty के सेम लेवल्स रहेंगे, जैसे nifty गिरेगा सेंसेक्स भी गिरेगा, ठीक है ना। और ये रहा अपना बैंकेक्स, और बैंकेक्स की भैया expiry है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। मार्केट 200 ईएमए से डाउन है सब कुछ, प्लस आरएसआई के नीचे है, ठीक है ना। सब कुछ मार्केट में नेगेटिव है, तो अप साइड के लिए परफेक्टली कोई रेंज नहीं टूट जाती, हम अप साइड नहीं जाएंगे। और ध्यान में रखिएगा गाइस, जब भी मार्केट रिवर्सल हो गया, अगर आपका एसएल भी लग गया या फिर आपका एक लाख रुपए प्रॉफिट दिख रहा था, अब आपको दो हज़ार माइनस दिख रहा, तो भी आपको ट्रेड कट करना है, इमोशंस यूज नहीं करने हैं। नेक्स्ट आपको नेक्स्ट वीक के अंदर नेक्स्ट तीन दिन तो आपको बिल्कुल इमोशंस यूज नहीं करने हैं। ओके गाइस, दुआ करो कि market gap up gap down हो जाए, क्योंकि जैसे बीजेपी का डाटा अच्छा आ रहा था तो मार्केट में गैप अप होने के चांसेस थे और बड़ा गैप अप हुआ। और यहाँ पे एग्जिट पोल का यहाँ पे नेगेटिविटी चल रही है मार्केट के अंदर। और देखो कितनी ये कितनी अजीब बात है गाइस, डाउ थ्योरी के हिसाब से मार्केट मंडे से ही गिरने लग गया, मंडे से ही गिरने लग गया, मतलब इतना डाउन तो आ ही गया है मार्केट, यहाँ से यहाँ तक आ गया, इसे बोलते हैं डाउ थ्योरी, ठीक है ना गाइस। इस चीज़ को बड़ी क्लास है ये, मैं आपके लिए एक वीडियो भी बना दूंगा डाउ थ्योरी का। अब नेक्स्ट मैं आता हूँ गाइस कुछ स्टॉक्स, पहले देखेंगे दो बैंक्स का स्टॉक, HDFC और अपना ICICI बैंक। HDFC बैंक अगर इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो हमारा एक अपसाइड मूवमेंट रहेगा और एक रिवर्सल होगा गाइस 200 EMA का। यहाँ से अगर टूटता है तो अपना 200 EMA का रिवर्सल रहेगा और साथ ही साथ RSI भी अपने 60 प्लस हो जाएगा उसके बाद, ठीक है। डाउन साइड के लिए फॉलिंग करेगा तो वही अपने नेक्स्ट सपोर्ट पे अपन जाएंगे। ये है अपना HDFC का सिनेरियो। नेक्स्ट बात करते हैं ICICI बैंक की। ICICI बैंक भी गाइस में अगर ICICI बैंक के अंदर मैं आवरली टाइम फ्रेम चार्ट लेके आता हूँ, आवरली टाइम फ्रेम पे चार्ट लेके आता हूँ, तो ICICI का नेक्स्ट जो सपोर्ट है गाइस, यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर मार्केट गिरता है तो ये सपोर्ट पे आएगा और अगर रिवर्सल हो गया, यहाँ से रिवर्सल हो गया गाइस, तो 200 EMA अपना एक टारगेट रहने वाला है। सपोर्ट लेके भी अगर यहाँ से रिवर्सल होता है तो ये 200 EMA अपना टारगेट रहेगा ICICI के अंदर। गिर गया तो पहला सपोर्ट, सेकंड सपोर्ट यहाँ पे रहेगा। ICICI का डाटा कमज़ोर है पूरा, ठीक है ना, डाटा पूरा HDFC और ICICI दोनों का कमज़ोर है। अब बात करते हैं गाइस इंपॉर्टेंट कि अगर मार्केट गिरता है तो कौन से स्टॉक हैं जो बुलिश हो जाएंगे, कौन से स्टॉक है जो गिर जाएंगे। अगेन यहाँ पे हीरो मोटो पे कल नज़रें बना के रखिएगा, हीरो मोटो पे भैया कल नज़रें बना के रखिए। हीरो मोटो और कमज़ोर है यहाँ पे, हीरो मोटो काफ़ी गिर चुका है, काफ़ी गिर चुका है। और अगर यहाँ पे, अगर यहाँ पे अगर मार्केट के अंदर कुछ ऐसा कुछ हो जाए, मान लो कि आ, मार्केट काफ़ी गिर जाए, तो हो सकता है आपका हीरो मोटो यहाँ पे सपोर्ट बना ले, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। मैं अगर यहाँ पे 15 मिनट पे आके आपको समझाता हूँ तो गाइस एक बढ़िया रिवर्सल देखने को मिल सकता है। अगर ये ट्रेंड लाइन यहाँ से ब्रेक होता है या फिर एक जो प्रीवियस अपना डे है उसको अगर तोड़ के मार्केट अगर अपसाइड जाता है तो आपको गाइस यहाँ से रिस्की एंट्री, दिस इज आपका एक पावरफुल परफेक्टली जोन है और जो कि 200 EMA का एक टारगेट नजर आ रहा है, सेकंड टारगेट यहाँ पे नजर आ रहा है हीरो मोटो का। इस चीज़ को देखिए बढ़िया रिवर्सल यहाँ पे नजर आ रहा है हीरो मोटो के अंदर, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। सपोर्ट टूटेगा तो ज़्यादा इसके अंदर ध्यान नहीं देना है। बात करते हैं, इसको छोड़ो, इसने अपना काम कर दिया था, इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आ चुका है। एंड ब्रिटानिया, हाँ जी ब्रिटानिया को आप देख सकते हो जिसे हमने बात की थी, ब्रिटानिया टॉप पे था, कंट्रोल सब कुछ रिमूव करता हूँ, 200 EMA के नीचे आ चुका है ब्रिटानिया।
और यहाँ पे गाइस एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट था और मेजर सपोर्ट बनाया भी, देखो पहले भी ये परफेक्टली सपोर्ट था, ठीक है ना, सपोर्ट बनाया। नेक्स्ट सपोर्ट यहाँ पे ब्रिटानिया अब कहीं से भी घूम सकता है, जहाँ से भी घूमे आपको मज़ा आने वाला है। और एक परफेक्टली पैरेलल पे चल रहा है, जैसे ही पैरेलल तोड़ के, जैसे ही इस पैरेलल तोड़ के, जैसे ही मार्केट रिवर्सल कहीं से भी होता है और 200 ईएमए से अगर ऊपर निकल गया, पहला टारगेट 200 ईएमए है, 200 ईएमए के ऊपर निकल गया तो बढ़िया टारगेट्स आपको मिलने वाले हैं। अगर आपकी सरकार कांग्रेस का ज़्यादा आता है एग्जिट पोल के अंदर तो ये बड़ा गैप अप भी दिखा सकता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। ओके, हिंदुस्तान यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर को भी यही सेम सिनेरियो है, यही लेवल्स रहेंगे, ठीक है ना, यही सेम सिनेरियो रहेंगे। अगर ये तीनों तीनों गाइस जो है मैंने आपको बताए हैं, हीरो मोटो, ब्रिटानिया और हिंदुस्तान, ये अगर मार्केट अगर गिरेगा तो ये दोनों थोड़े बुलिश जाने की कोशिश करेंगे। एम एंड एम की बात करता हूँ, एम एंड एम इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आ गया, एम एंड एम और गिरने की उम्मीदें हैं। एम एंड एम का जो ये डाउन साइड के लिए टारगेट्स नज़र आ रहे हैं, अगर गाइस यहाँ से अगेन टूट जाता है तो गाइस एक पहला support, second support, third support और फोर्थ सपोर्ट, पावरफुल पावरफुल यहाँ पे सपोर्ट नज़र आ रहे हैं। हो सकता है आपको एम एंड एम एक और छोटी सी रैली यहाँ पे दिखा दे, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। यहाँ से आपका एक इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट नज़र आ रहा है वो एक सौ बहत्तर के आस, एक सौ बहत्तर पॉइंट के आसपास नज़र आ रहा है गाइस, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। गिरेगा तो भी मज़ा आएगा और यहाँ से रिवर्सल होगा तो भी मज़ा आएगा, ठीक है ना। अपोलो धोखा दे देता है, ध्यान रखिएगा। अपोलो बढ़िया रिवर्सल होता है तो आप एज पर प्राइस एक्शन के हिसाब से आप ट्रेड का प्लान कर सकते हो, अदरवाइज इग्नोर कर देना अपोलो को, ठीक है ना। और जाएगा तो अपना 200 ईएमए का पहला फर्स्ट टारगेट यहाँ पे 200 ईएमए का रख सकते हैं, ठीक है ना। बट अपोलो से थोड़ा सावधान रहना, बड़ा फास्ट मूवमेंट करता है और धोखा दे देता है, धोखा देते हुए टाइम नहीं लगाता है, ठीक है गाइस। इंपॉर्टेंट बात है गाइस, भैया रिलायंस देख लेते हैं। रिलायंस बहुत गिर चुका है, बहुत गिर चुका है। अब कांग्रेस की जो मेजर जो बात आ रही है उसके, उसकी चीज़ों को देखता हूँ तो मैं गाइस अवरली टाइम फ्रेम पे आता हूँ और अवरली टाइम फ्रेम पे एक अपना इम्पोर्टेंट एक जो सपोर्ट है वहाँ पे आके बैठा हुआ है। और डेली टाइम फ्रेम पे मैं चेक करता हूँ एक सेकेंड, और डेली टाइम फ्रेम के अंदर गाइस, डेली टाइम फ्रेम के अंदर भी ये नेगेटिव दिखा रहा है, मतलब रिलायंस इतना गिर चुका है भैया, बहुत नुकसान हो चुका है रिलायंस कंपनी को, ठीक है गाइस। कंटिन्यू गिर रहा है और गिरते गिरते 200 ईएमए के डाउन भी आ चुका है और नेक्स्ट सपोर्ट यहाँ पे जो दिखा रहा है वो 2650 के आसपास दिखा रहा है। हो सकता है आपको नेक्स्ट दिनों में, नेक्स्ट वीक आपको यहाँ पे देखते हुए मिल जाए, ये भी हो सकता है गाइस। अगर रिवर्सल आएगा तो यहाँ पे बढ़िया मूवमेंट देखने को मिलेगा। अगर रिवर्सल आएगा तो अपने को एक, एक, एक डे की बुलिश कैंडल यहाँ पे चाहिए, तभी यहाँ पे रिवर्सल करेंगे, 200 ईएमए के ऊपर की तरफ जाएंगे। तो रिलायंस को आप स्विंग के लिए, रिवर्सल के लिए ऐड करके रखना, जब भी रिवर्सल होगा तो मज़ा आएगा गाइस। भारती एयरटेल अब धीरे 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 डाउन आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, हो सकता है अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आ जाए, ठीक है। टीसीएस की बात करते हैं तो टीसीएस गाइस कई दिनों से साइडवेज था, साइडवेज होने के बाद फिर साइडवेज हो गया, तो ये एक अपना इसकी एक अलग ही कहानी है, ये बढ़िया ढंग से टूट ही नहीं पा रहा है, ठीक है ना। इसका कोई वो मेजर थोड़ा सा पावरफुल कह सकते हो। और यहाँ पे नौकरी की बात करता हूँ तो परफेक्ट था नौकरी। और अगर यहाँ से गाइस अगर मार्केट टूटता है, अगर रीटेस्ट लेके अपसाइड जाता है तो हमारा हमारा एक अपसाइड का सिनेरियो रहेगा। अदरवाइज यहाँ से टूट गया तो गाइस पहला टारगेट, सेकंड टारगेट, मतलब यहाँ से रिवर्सल आ गया तो यहाँ पे भी मज़ा आने वाला है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। ओके गाइस, thank you. मिलते हैं हम एक आईपीओ का वीडियो लेके आ रहा हूँ, हो सकता है आज मैं बना दूँ आप लोगों के लिए। ठीक है गाइस, thank you.